हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफॉर्म Pariksha Plus पर। टीम की ओर से मैं रमन मिश्रा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। एसआई एएसआई जो आपकी सिविल की है, नागरिक पुलिस है, उसमें आपकी लंबाई जो है, हाइट, वेट, चेस्ट मेजरमेंट कैसे होना चाहिए, EDUCATIONAL QUALIFICATION क्या होनी चाहिए, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, इन तमाम मुद्दों पर आज आपके सामने मैं एक बार फिर से उपस्थित हूं। तो बहुत ध्यान से सारी बातों को सुनना, कौन से लोग एलिजिबल हैं, कैसे कैसे आपको हर एक चीजें हम उपलब्ध करवाएंगे, कैसे कैसे आप इसमें योग्यता होगी, क्या क्या चीजें हों, उन पर बहुत विधिवत हम लोग परिचर्चा करने जा रहे हैं। पूरी वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए क्योंकि इस पर बहुत कुछ जरूरी बातें आपसे होने जा रही। तो बहुत अच्छे से सारे लोग जान रहे हैं, टीम निःशुल्क बैच चला रही है इस समय, सारी वीडियो क्लासेज आपकी एसआई एएसआई की फ्री चल रही है भैया। सारे लोग ज्यादा से ज्यादा ऐप पर रजिस्टर करके और सारी वीडियोज का लाभ उठाएं। दिन में कम से कम चार से पांच वीडियो हो रही है, सारी चीजें बहुत विधिवत चल रही हैं, सब कुछ ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं आपकी जो आपका इससे पहले का SYLLABUS रहा, SYLLABUS वही होगा। इस बार पदों की संख्या जो है वो पदों की संख्या पांच हजार छह सौ तेईस है, इससे पहले मैंने बताया है, ठीक है। और एएसआई में जो पदों की संख्या है वह आपका बारह सौ सतहत्तर पद है, यानी दोनों मिला के सात हजार पद आने हैं। कितने? सात हजार। और इससे पहले जो आपकी हुई थी, आपकी ये वैकेंसी आई थी, उसमें जो था इस बार थोड़ा सा बदलाव होगा। पहले क्या था कि पचास परसेंट हर एक सब्जेक्ट में लाना आपका कंपलसरी था, लेकिन इस बार क्या होगा, हर एक सब्जेक्ट में पैंतीस परसेंट लाना है और ओवरऑल सभी सब्जेक्ट को मिलाकर मिनिमम पचास परसेंट लाना है, ठीक है। ये प्रावधान इस बार लागू होगा, तो बहुत अच्छे से ध्यान रखना, कंपटीशन बढ़ने वाला है। चलिए इस पर बात करते हैं क्या क्या चीजें हैं। देखिए इसमें जो योग्यता होगी, ये तो पदों के बारे में था जो उस समय पद थे। अगर योग्यता देखी जाए तो योग्यता में सबसे पहले चीजें क्या होनी चाहिए, नेशनलिटी पूछता है, आरिताएं, ठीक है। देखो किसी भी राज्य के निवासी उत्तर प्रदेश में आपका स्वागत है, ठीक है। यहां पर आप सिर्फ भारतीय हैं तो उत्तर प्रदेश में आपसे हम कोई भेदभाव नहीं करेंगे, आप यहां पर वैकेंसी फिल कर सकते हैं। किसी भी आपके स्टेट वाले हैं वो सारे लोग उत्तर प्रदेश की इस एसआई एएसआई वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं, ध्यान दीजिएगा। कुछ चीजें और, ठीक है, और ये चीजें क्या है कि इसमें एक तो आपकी ये हो चुकी कि किसी भी स्टेट वाले यहां पर पात्र होते हैं, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार किसी के साथ भेदभाव नहीं करती है। तो जो अभ्यर्थी हैं दूसरे स्टेट वाले देख रहे हैं वीडियो, वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, परेशान नहीं होना है। अगली चीज इसमें पाठ्यक्रम की और बातें जो है शैक्षिक अर्हता की करते हैं, तो EDUCATIONAL QUALIFICATION क्या होनी चाहिए, आपको बारहवीं पढ़ा होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए। देखिए जो आपकी नागरिक पुलिस है एवं प्लाटून कमांडर है, पीएससी के लिए पद है, ये दोनों उसी में रहते हैं। आपको किसी भी विश्वविद्यालय से ग्रेजुएट होना चाहिए, ये नहीं है कि बीए है, बीएससी है, सर जी हमारा बीटेक है, कुछ नहीं, कुछ भी है, आप ग्रेजुएट डिग्री धारण करते हो, आप इसके लिए योग्य हो, ठीक है। कोई भी विशेष योग्यता आपका एसआई के लिए नहीं चाहिए।
अगर उसी में एक पद आता है अग्निशमन द्वितीय अधिकारी का, इसमें विज्ञान से जो लोग ग्रेजुएट होंगे वो लोग इसमें एलिजिबल होते हैं, ठीक है। जो लोग साइंस से ग्रेजुएशन किए हैं, बी एस सी किए हैं, वो लोग इसमें एलिजिबल होते हैं। तो इस बार देखिए कौन कौन से पद होते हैं ये पिछली बार, हालांकि ये सारे पद होंगे जहां तक है। आगे बढ़ते हैं, ये दो चीजें चाहिए भाई, आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, बस ये चीज दिमाग में रखो कि हमें नागरिक पुलिस में जाना है तो हमें ग्रेजुएट होना चाहिए। अगली चीज बढ़ते हैं, इसमें अन्य चीजें, अगर मान लीजिए दो लोगों के नंबर बराबर आ गए, ठीक है, दो जो है बच्चों के नंबर बराबर हैं, उस समय बोर्ड कैसे निर्णय लेता है, तो उस समय बोर्ड कहता है कि हम उसको पहली प्रेफरेंस देंगे जिसके पास कुछ डिग्रियां होंगी, ठीक है। कभी कभी होता है भाई कि कई लड़कों के एक ही आपके मार्क्स पर कई लड़कों लड़के जो है आ जाते हैं, तो उसमें किसको सेलेक्ट किया जाए किसको ना सेलेक्ट किया जाए, उसके लिए क्या कहता है कि हम जब किसी के नंबर बराबर होंगे तो उसमें हम देखेंगे कि इसमें से किस बच्चे के पास डोएक या नीलेट से आपका O level का जो है कंप्यूटर आपका सर्टिफिकेट है, तो उसको पहले बुलाएगा। अगर वो भी किसी के पास नहीं है तो वो क्या करता है कि अगर आपने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष अवधि की सेवा की है तो आपको अधिमानी अर्हता देगा, आपको पहले नौकरी देगा। और तीसरी देखता है, मान लीजिए ये भी किसी के पास नहीं उन बच्चों में, तो अब तीसरा देखता है कि अगर आपने एन सी सी कर रखा है और आपके पास बी जो है ग्रेड का सर्टिफिकेट है, तब आपको क्या कहेगा कि भैया आप पहले आएंगे, ये लोग बाद में आएंगे, ठीक है। तो ये अधिमानी अर्हता होती है, ये किसी के लिए कंपलसरी नहीं है, नहीं है कोई भी, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छे मार्क्स लाओ, अधिमानी अर्हता की कभी जरूरत ही नहीं पड़ेगी, इसके कोई भी मार्क्स नहीं मिलते हैं। इस बात को ध्यान रखना कि O level है तो हमारे पांच नंबर बढ़ जाएं, कोई मार्क्स नहीं मिलते हैं। यहां पर सिर्फ आपको प्रेफरेंस मिलती है कि भैया एक साथ सारे लोगों के अंक बराबर हैं तो किसको इसमें नौकरी में लाया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद आयु जो एज लिमिट की बात होती है, इस बात को बहुत ध्यान से सुनिए। एज लिमिट में हमेशा ध्यान रखिएगा, ये पहली जुलाई से लेती है ये वैकेंसी, एस आई और ए एस आई की जो आएगी, हमेशा एस आई की वैकेंसी में जुलाई पहला जो आपकी तारीख होती है वहां से एज की काउंटिंग होती है। तो जो वैकेंसी आपकी आएगी इसी जुलाई से आएगी। एक सात को देखेगा कि एक सात को मिनिमम आपकी आयु इक्कीस साल होनी चाहिए, मिनिमम आयु इक्कीस साल होनी चाहिए अगर पहली जुलाई को, और मैक्सिमम आयु आपकी अट्ठाईस साल से ज्यादा एक जुलाई तक नहीं होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। मिनिमम आयु एक जुलाई को आपका ये बीस है तो एक जुलाई बीस को मिनिमम आयु इक्कीस साल अगर आप पहुंच गए हैं, ठीक है, और मैक्सिमम आयु अगर अट्ठाईस साल हो गए हैं तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि आप जो है इसके लिए एलिजिबल हैं। इसमें अट्ठाईस वर्ष वाले में जो लोग एक दिन भी कम है, एक दिन भी उनका कम हुआ है, ठीक है, मान लीजिए तीन जुलाई को बर्थडे पड़ रहा, दो जुलाई को, वो लोग भी एलिजिबल हो जाएंगे, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो बहुत अच्छा मौका है, इक्कीस से अट्ठाईस आपकी एज मांगता है, ठीक है। बाकी ये तो जनरल वाली है, इसके बाद जो लोग आपके अदर उसमें आते हैं, जैसे अनुसूचित जाति हो गया, एस सी हो गया, एस टी हो गया, और ऐसी कोई भी आपके, ठीक है, अन्य श्रेणी के अभ्यर्थी है। लेकिन यहां पर बाहरी स्टेट वाले ध्यान रखेंगे, ये केवल उत्तर प्रदेश के मूल निवासियों के लिए है। अधिकतम आयु सीमा उतने वर्ष अधिक होगी जितनी रिक्तियों की अधिसूचना के समय अधिनियम में लागू आदेश होंगे, तो उसमें पांच साल चलता है, ठीक है, पांच वर्ष इसमें छूट चलती है। ये यूपी वालों के लिए है, जो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं उनके लिए है। आगे बढ़ते हैं, चरित्र प्रमाण पत्र, ये तो चीजें भाई होती हैं जब आप फाइनल होगे वहां पर ये चीजें लगेंगी, ठीक है, पुलिस आपके थाने की पुलिस से वेरिफिकेशन भी करवाएगी, तो वहां पर चीजें जो है होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें बोल रहा है कि चरित्र में क्या चीजें दिक्कत होती हैं। अगर कोई व्यक्ति कहीं पर जॉब कर रहा है इससे पहले और वहां से निकाल दिया गया है तो उसकी नियुक्ति जो है वह पात्र नहीं हो सकता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, केस वगैरह कोई चल रहा है, ठीक है, तो उस केस में अगर आप दोषी हैं तब भी आप पात्र नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद वैवाहिक स्थिति, तो विवाह की स्थिति भैया अगर एक ही किए हो तो आप एलिजिबल हो, और एक से ज्यादा किए हो तब दिक्कत है, ठीक है। विवाह की स्थिति में अगर आप एक किए हो तो आप सादर जो है यहाँ आमंत्रित है, एक से ज्यादा शादियां किए हो, वैसे एक में तो इंसान बोल जाता है। आगे बढ़ते हैं, शारीरिक स्वस्थता क्या क्या होनी चाहिए भैया, मानसिक और शारीरिक फिट होना चाहिए आपको, ये जरूरी है, ठीक है। और इसमें कुछ चीजें ये है, इसमें आप हमेशा ध्यान रखिएगा, शारीरिक रूप से विकलांग जो व्यक्ति होगा वह भर्ती के लिए पात्र नहीं है, विकलांग जो व्यक्ति हैं उनके लिए ये भर्ती नहीं है। अगली चीज, जब आपका सब कुछ इसमें फिटनेस देखा जाएगा, नियुक्ति से अंतिम से पूर्व आपका मेडिकल चेकअप बहुत ढंग से इसमें होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। भर्ती की प्रक्रिया जो चीजें चल रही थी, पंद्रह में संशोधन था, इस बार आपका एक संशोधन फिर से हुआ है जो मैंने अभी सबसे पहले बताया, ठीक है, उसके अनुरूप होगी। इसमें जो लिखित परीक्षा होती है सारी चीजें, चार सौ अंकों का पेपर होता है पूरा का पूरा, ठीक है। सामान्य हिंदी आपका सौ अंक का होता है, मूल विधि संविधान सामान्य ज्ञान ये सौ अंक का होता है, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षण ये आपका सौ अंक का होता है, और मानसिक अभिरुचि जो है परीक्षा या बुद्धिलब्ध परीक्षा और तार्किक परीक्षा ये सौ अंक का, चार सौ अंकों का पेपर होता है, वो इस बार भी यही होगा, चार सौ अंक मैक्सिमम होते हैं। मिनिमम आपका क्या होता है, मिनिमम आपको पहले हर एक सब्जेक्ट में हर एक में पचास पचास लाने थे, इस बार क्या है, हर एक में पैंतीस परसेंट लाओ, ओवरऑल जो है आपको पचास परसेंट लाना है, मिनिमम दो सौ अंक आपको ओवरऑल लेकर आने हैं, तो ये परिवर्तन है इस बार, ठीक है। बहुत अच्छे से सारी बातों को सुनिएगा, ये सारी चीजें उस बार था प्रत्येक विषय में अगर पचास परसेंट अंक नहीं लाते हैं तो आप पहले उसमें क्या होंगे, आउट हो जाएंगे पहली परीक्षा में। नॉर्मलाइजेशन इसमें करता ही करता है, ठीक है, सारी प्रक्रिया यूज करता है। अभिलेखों के हेतु शारीरिक जो है समीक्षा कैसे होती है, वेरिफिकेशन, और शारीरिक मानक परीक्षा कैसी होती है, physical, इनको जान लेते हैं, ठीक है। जो लोग पहले सबसे पहले रिटर्न होगा, रिटर्न में जो लोग पास हो जाएंगे फिर उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, फिर उनका जो है पूरा जो है बॉडी चेकअप होता है, जो आपकी शारीरिक मानक परीक्षा है वो होती है। शारीरिक मानक परीक्षा के अंतर्गत आपका हाइट, चेस्ट, वेट ये सब मेजरमेंट किया जाता है, physical देखा जाता है, ठीक है, दौड़ और इन सारी चीजों को। तो ध्यान दीजिए शारीरिक मानक परीक्षण में क्या क्या चीजें हैं। जो ऊंचाई मांगता है, ऊंचाई सामान्य के जो अभ्यर्थी हैं आपके जनरल के या फिर आपके ओ बी सी के हैं या अनुसूचित जातियों के अभ्यर्थी हैं, इसके लिए न्यूनतम जो ऊंचाई चाहिए एक सौ अड़सठ एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर चाहिए, ठीक है। ये एस आई सिविल के लिए है। जो लोग ए एस आई को देखना चाह रहे हैं वो इससे पूर्व जाकर के मेरी जो वीडियो है उसको देख लें, उसमें मैंने उसका मेंशन किया है। दूसरी बात, अनुसूचित जो जनजाति है एस टी के अभ्यर्थी हैं, इनके लिए ऊंचाई एक सौ साठ सेंटीमीटर, बाकी सभी के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर न्यूनतम चाहिए ही चाहिए। दूसरी बात, सीना जो होनी चाहिए, ये सामान्य का अभ्यर्थी है, अन्य पिछड़ी जाति है या अनुसूचित जाति है, इन सभी के लिए जो आपका चेस्ट जो है फुलाव मेजर किया जाता है, न्यूनतम बिना फुलाए उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए, बिना फुलाए सीना उन्यासी सेंटीमीटर होना चाहिए। और जब आप फुलाए तो पांच सेंटीमीटर की उसमें क्या होनी चाहिए, फुलाव होना चाहिए, यानी कम से कम चौरासी सेंटीमीटर आपका फुलाने के बाद आना चाहिए, ठीक है। और वो सामान्य सी चीजें हैं, सभी का रहता। जो लोग एस टी में हैं उनको वो मिनिमम सतहत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए और फुलाने पर बयासी सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। तो जो चेस्ट है ये चेस्ट उन्यासी से लेकर चौरासी के बीच में मेजर की जाती है। इसके बाद अगर देखें, ठीक है, पांच सेंटीमीटर होना ही होना चाहिए। ये आपका पूरा का पूरा क्या होता है, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और आपका उन्यासी से लेकर चौरासी सीना फूलना चाहिए, ठीक है। मिनिमम उन्यासी हो, उससे मैक्सिमम चाहे जितना हो, ठीक। तो ये चीजें हो गई। और ये सब कुछ जो आपका होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो गया या शारीरिक मानक परीक्षा हो गई, ये उस समय जो आपके जहां पर होता है, मतलब जैसे जो आपकी प्लाटून होती है, ठीक, वहीं पर ये सारी चीजें चलती है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो होगा शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी, ठीक है। उस जो लोग डॉक्यूमेंट शारीरिक मानक परीक्षा में सफल पाए जाते हैं, ठीक है, मतलब आपकी हाइट चेस्ट मेजरमेंट हो गया, सारी चीजें होने के बाद तब आपको दौड़ के लिए बुलाया जाता है इसमें, ठीक है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और शारीरिक मानक परीक्षा, मतलब पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा लेते हो, उसी के साथ साथ आपका चेस्ट हाइट जो है मेजरमेंट हो जाता है। तो ये चीजें वहीं पर हो जाती है। दूसरी बात, इसमें फिर आपको physical के लिए बुलाया जाता है, दौड़ने के लिए। इसमें क्या की जाती है कि जो शारीरिक दक्षता परीक्षा है, इसमें आपको जो पुरुष अभ्यर्थी हैं, मेल कैंडिडेट हैं, इनको चार पॉइंट आठ किलोमीटर दौड़ लगानी होती है। चार पॉइंट आठ किलोमीटर अट्ठाईस मिनट में पूरा करना होता है। इसमें आपको सिर्फ ये क्वालिफाई करना है, इसका कोई मार्क्स नहीं होते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस में इससे पहले मार्क्स होते थे, अब उसमें भी सारी QUALIFICATION हो गई। यहां पर भी चार पॉइंट आठ किलोमीटर दौड़ना है, अट्ठाईस मिनट आपको लेना है, आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। ये आपको पूरा करना है, ये मेल कैंडिडेट के लिए। जो इसके बाद फीमेल के लिए है उसमें आपका यह मानक कम होता है, उनको चार पॉइंट आठ नहीं दौड़ना होता है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगर देखा जाए लिखित परीक्षा, अभिलेखों की समीक्षा, नागरिक मानक परीक्षा, शारीरिक दक्षता की परीक्षा थी, ये सब उसके बाद आती है सारी चीजें, ठीक है। चयन जो होता है, जो हर एक चीजों से जब आप स्तर से गुजर लेंगे तो उसके बाद आपका चयन होता है यहां पर, ठीक है। तो ये सारी चीजें रही जिनमें हम लोगों ने बात की, पर चर्चा की आपकी कि कैसे क्या पूरी चीजें चलेंगी। इसके बाद क्या होता है, इसके बाद आपकी पूरी की पूरी फाइनल लिस्ट बनती है। जो अर्हता मैंने बताई, यजमानी अर्हता की किसी के बराबर है तो किसको लेंगे, वो सब सिलेक्शन होता है। फिर मेडिकल के लिए आपका बुलाया जाता है, लास्ट में मेडिकल सूची आती है, ठीक। आरक्षण आयु सीमा में छूट दे लीजिए, अनुसूचित जो जाति है इनके इक्कीस प्रतिशत का आरक्षण होता है, जितनी सीटें होती हैं उसमें इक्कीस प्रतिशत पर इनकी नियुक्ति होती है। अधिकतम आयु सीमा पांच साल छूट मिलती है, ठीक है, पांच साल की छूट मिलेगी जो आपके ओ बी सी संवर्ग से हैं। दूसरी बात, अगर कोई एस सी है, अनुसूचित जाति है, इसमें अगर छूट देखा जाए तो इसके लिए छूट भी वो सबसे पहले देखा जाए कि कितना परसेंट आरक्षण है, दो प्रतिशत का, ठीक है, पांच साल इनके लिए भी छूट होती है। अन्य पिछड़ा वर्ग जो ओ बी सी है इनके लिए सत्ताईस प्रतिशत का आरक्षण होता है, पांच साल की इनको भी छूट होती है, ठीक है। तो पांच साल की छूट यानी इन लोगों के लिए इक्कीस से लेकर आपका कितना तैंतीस साल तक चलेगा, तैंतीस तक। ये आरक्षण वाला और जो है जो आपके उसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। इस बार तो ई डब्ल्यू एस भी आएगा, उसमें भी दस परसेंट सीटें जानी चाहिए, ठीक है। इसमें जो आपका होगा, जो लोग आपके एक्स सर्विसमैन है या स्वतंत्रता पूर्व संग्राम के जो है आपके सेनानी है, दो प्रतिशत इनका आरक्षण होता है और पांच प्रतिशत इनका आरक्षण होता है, ठीक है। ये सारी चीजें हैं। अगली चीज, अभी कल ही बोर्ड ने बताया है, कल ही एक फैसला आया है, उसमें यह बोला गया है, आप लोगों ने देखा होगा कि जो लड़के एन सी सी क्वालिफाई हैं, ठीक है, एन सी सी क्वालिफाई हैं, उनको उसने कहा है केंद्र सरकार ने कि राज्य सरकारें जब पुलिस की भर्ती करें तो एन सी सी जो लोग आपके क्वालिफाई है इनको क्या करें, इनको प्रेफरेंस दें, ठीक है। मतलब पुलिस की सिपाही सिपाही भर्ती में अब एन सी सी वालों को क्या होगा, ज्यादा जो है प्रेफरेंस मिलेगी, जो लोग एन सी सी किए हैं ऐसे बच्चों को पहले बुलाया जाएगा, इस बात को ध्यान रखिए। आगे बढ़ते हैं, भूतपूर्व जो सैनिक है उनको जो है छूट दी जाती है, आयु सीमा तीन वर्ष से अधिक, मतलब वास्तविक आयु घटाने से तीन साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीजें हैं, ठीक है। उसके बाद इसमें जितनी चीजें हैं अन्य तो आपके उतनी जानकारी की नहीं है, लेकिन जो कुछ मुख्य था उन सारी चीजों में हमने आपसे बात कर ली है। अजमानी अर्हता मैंने बता ही दिया कि क्या क्या कैसे चीजें होनी चाहिए, ये सब बाद में भी परिचर्चा होगी कि आपको क्या लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना होता है, कैसे कैसी चीजें आपके पास होनी चाहिए। अभी तो आपको रजिस्ट्रेशन वगैरह ये जैसे ही आपका प्रारंभ होता है तो उन चीजों को आपको शुरू कर देना है, ठीक है। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि इसका पाठ्यक्रम क्या क्या है, कैसे आपको पढ़ना है, तो उसके लिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पाठ्यक्रम पर परिचर्चा करेंगे।
कोर्सेज सारे लोग ज्वाइन कर लो। Pariksha Plus ऐप, कोई भी दिक्कत होती है, ठीक है, ऐप में कि कहां पर सर क्लासेस लगी उसके लिए nine four five six double zero seven पर या eight double one double five पर, ठीक है, eight seven nine double five पर या आपका seven three nine eight six seven, ठीक है, सिक्स टू नाइन वन, इन तीनों नंबर पर कॉल करके आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं कि क्लासेज, निःशुल्क क्लासेज कैसे हमें उपलब्ध होंगी। हर एक क्लास को बहुत डिटेल में पढ़ाया जाएगा, हर एक चीजें शुरू हो चुकी हैं टीम के द्वारा। तो ऐप पर आप टेन प्लस कोर्स ओपन करेंगे रजिस्टर के बाद। जो लोग नए हैं गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, Pariksha Plus ऐप डालिए, ठीक है, Pariksha Plus खुल के आएगा, ठीक, उसमें ये वाला सिंबल दिखेगा जो दिख रहा है, और वही चीजें क्या होंगी, इसको डाउनलोड करना, टेन प्लस कोर्स खोलना, वहां पर मतलब पहले रजिस्टर कर लेना जो लोग नए हैं, रजिस्टर के बाद टेन प्लस कोर्स ओपन करो, वहां पर एस I A S I ऐसे लिखा हुआ मिलेगा, दिखेगा आपको टेन प्लस कोर्स में, ठीक है। उसमें जाकर के आपको क्या करना है, वीडियो ओपन करना है, सारी वीडियोज लगे, लगी मिलेंगी। तो फिर मिलते हैं इसके अगले वीडियो में, पाठ्यक्रम पर, पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।